हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सबका एक बार फिर से diploma holders पर। आज के इस वीडियो में बिहार टेक्निकल सर्विस कमीशन की तरफ से एक इम्पोर्टेंट अपडेट जारी किया गया है। इसमें जूनियर इंजीनियर सिविल, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल इंजीनियर्स के रिगार्डिंग में बात की गई है। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो को पूरा देखिएगा। चैनल पर नए हैं और अब तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा ताकि किसी भी लेटेस्ट जॉब का अपडेट आपसे मिस ना हो। तो हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस जो है आपका बिहार सरकार सामान्य प्रशासन विभाग की तरफ से जारी किया गया है। प्रेषक में आप यहाँ पर देख सकते हैं सरकार के अवर सचिव हैं और सेवा में वो सारे डिपार्टमेंट में है जहाँ पर से जूनियर इंजीनियर के लिए वैकेंसी आने वाली है, जैसे पथ निर्माण विभाग, लघु जल संसाधन विभाग, पीडब्ल्यूडी, नगर विकास, जल संसाधन ग्रामीण कार्य, डब्ल्यूआरडी, योजना विकास, विज्ञान और बिहार तकनीकी सेवा आयोग। जो आपके जूनियर इंजीनियर के जितने भी पद आएंगे ये भर्ती बीटीएससी के द्वारा ही होने वाली है। और डेट आप यहाँ पर देख सकते हैं 12 अक्टूबर 2022 को ये नोटिस जारी किया गया है। मेन काम है विषय, विषय यहाँ पर आप देख लीजिए, कार्य विभागों में कनीय अभियंता के पद पर नियुक्त की प्रक्रिया में संशोधन हेतु प्रस्तावित बिहार जल संसाधन विभाग अवर अभियंत्रण सिविल इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल संवर्ग नियमावली 2022 के प्रारूप पर विचारण हेतु दिनांक 18 अक्टूबर 2022 मंगलवार को 4 बजे आयोजित बैठक के संबंध में। विषय में यहाँ पर आपको बताया गया है कि आपके जो जूनियर इंजीनियर सिविल की वैकेंसी आने वाली है वहाँ पर जो आपका सिलेक्शन प्रोसेस था उसे चेंज करने की यहाँ पर बात की जा रही है। मीटिंग यहाँ पर ये आपकी होगी 18 अक्टूबर को शाम के 4 बजे। आगे यहाँ पर आपको बता रखा महाशय निर्देशानुसार उपयुक्त विषय के संबंध में कहना है कि सी डब्ल्यू जे सी संख्या तिहत्तर बारह, वही आपका जो 40 वाला केस था, एवं अन्य समरूप वाद में माननीय उच्च न्यायालय द्वारा पारित न्यायादेश दिनांक 19/4/2022 के अनुपालन में कार्य विभागों के कनीय अभियंता सिविल इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल की समवर्गीय नियमावली में कनीय अभियंता के पद पर नियुक्त हेतु निर्धारित चयन प्रक्रिया के संशोधन पर विचार किया जा रहा है। यानी यहाँ पर बीटीएससी की तरफ से एक मीटिंग कंडक्ट कराई गई है 18 अक्टूबर को शाम के 4 बजे। वहाँ पर इन सभी डिपार्टमेंट के अध्यक्ष, सचिव, प्रधान सचिव और अपर सचिव शामिल होंगे। और यहाँ पर बिहार सरकार जल संसाधन विभाग की अधिसूचना जारी की गई है। संक्षिप्त नाम, विस्तार एवं प्रारंभ, परिभाषाएं। नेक्स्ट यहाँ पर संवर्ग और गठन, स्वीकृत बल। अब बात कर लेते हैं रिजर्वेशन के बारे में। तो रिजर्वेशन का लाभ जो यहाँ पर जो भी बिहार के कैंडिडेट हैं उनको मिलने वाला है। यहाँ पर अदर स्टेट को भी अलाउ किया गया है, लेकिन वो लोग यहाँ पर यूआर कैटेगरी में अप्लाई कर सकते हैं।
और छः नंबर पर यहाँ पर आपको बताया है नियुक्ति। इस संवर्ग में प्रथम नियुक्ति सीधी भर्ती के आधार पर कनीय अभियंता सिविल इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल के पद पर होगी। इस पद में प्रोन्नति के आधार पर कोई प्रवेश नहीं होगा। आपकी जो भी पोस्टें हैं उनकी कैलकुलेशन जो है यहाँ पर बता रखा है। नियुक्ति प्राधिकार द्वारा प्रत्येक वर्ष जो है पहली अप्रैल को आरक्षण कोटिवार रिक्तियों की गणना की जाएगी एवं तदनुसार सामान्य प्रशासन विभाग के माध्यम से आयोग को 30 अप्रैल तक आरक्षण कोटिवार अधिसूचना भेजी जाएगी। यानी यहाँ पर आपको बताया गया है कि वर्ष के जो है अप्रैल, पहली अप्रैल को जो है इनकी तरफ से पूरी लिस्ट तैयार कर ली जाएगी कि कितनी पोस्टें खाली हैं और 30 अप्रैल तक जो है सामान्य प्रशासन विभाग को ये चिट्ठी पहुंचा दी जाएगी। नियुक्त की अर्हता में यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस संवर्ग में नियुक्त होने के लिए अर्हता निम्नोक्त होगी। भारत के विशेष आदेश को छोड़कर अभ्यर्थी का भारतीय नागरिक होना आवश्यक है। यहाँ पर अवर अभियंत्रण संवर्ग के लिए सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल में डिप्लोमा अथवा समकक्ष योग्यताधारी। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं आपकी चयन होत तकनीकी योग्यता के बारे में। यहाँ पर आपको बताया गया है अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद नई दिल्ली AICTE से मान्यता प्राप्त संस्थान द्वारा निर्गत सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग अथवा समकक्ष योग्यता, यानी जो इनके इक्विवेलेंट में ब्रांच आती हैं, प्रासंगिक विषय में अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद द्वारा निर्गत अप्रूवल प्रोसेस हैंडबुक के अनुसूची शीर्षक major disciplines their corresponding courses and relevant appropriate branch of diploma in engineering and technology के अंतर्गत डिप्लोमा के समकक्ष घोषित पाठ्यक्रम में डिप्लोमाधारी जिन्हें संबंधित तकनीकी शिक्षा परिषद विश्वविद्यालय के द्वारा डिप्लोमा प्राप्त हो, यानी AICTE में सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल वाले तो एलिजिबल रहेंगे रहेंगे और इसी के साथ आपके जो इक्विवेलेंट में आपकी ब्रांचें आती हैं सिविल में भी हैं, मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल में, वो ब्रांचें भी यहाँ पर एलिजिबल रहने वाली हैं। नेक्स्ट यहाँ पर यूजीसी एक्ट के बारे में बात की गई है कि यूजीसी एक्ट के प्रावधानों के अंतर्गत स्थापित यूनिवर्सिटी डीमेड यूनिवर्सिटी द्वारा नॉन डिस्टेंट मोड में सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल अथवा समकक्ष योग्यता में प्रदत्त डिप्लोमा बशर्ते कि उक्त यूनिवर्सिटी जो है को असैनिक यांत्रिक विद्युत अथवा समकक्ष योग्यता में डिप्लोमा पाठ्यक्रम करने के लिए विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्वीकृति प्राप्त हो तथा AICTE द्वारा निर्धारित शर्तों मापदंडों के अनुरूप डिप्लोमा पाठ्यक्रम संचालित हो। अब बात कर लेते हैं आपकी एज लिमिट के बारे में। तो यहाँ पर 1 अगस्त को अभ्यर्थी की उम्र जो है वो 18 वर्ष होनी चाहिए। अधिकतम आयु जो है राज्य सरकार द्वारा समय समय पर आरक्षण कोटिवार विनिश्चित उम्र सीमा के अंतर्गत होना चाहिए। और इसी के साथ यहाँ पर बता रखा है संविदा के आधार पर पूर्व से नियोजित कनीय अभियंता जो भी है सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, उन्हें यहाँ पर एज पर गवर्नमेंट रूल के हिसाब से एज रिलैक्सेशन मिलने वाला है।
और अब हम बात कर लेते हैं आपके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो यहाँ पर आपको चयन की प्रक्रिया में बता रखा है junior engineer civil electrical mechanical संवर्ग के मूल कोटि कनीय अभियंता सिविल इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल के पदों पर नियुक्त हेतु चयन आयोग द्वारा आयोजित प्रतियोगिता परीक्षा में प्राप्त अंक एवं संविदा के आधार पर किए गए कार्य की अधिमानता की कैलकुलेशन कर आयोग द्वारा किया जाएगा। संविदा के आधार पर किए गए कार्य की अधिमानता के लिए बिहार राज्य के अंतर्गत सभी सरकारी, गैर निजी, केंद्र सरकार, पंचायत, नगर निकाय, कार्यालयों, संस्थानों का कार्य अनुभव भी यहाँ पर मान्य होगा। यानी आपने कहीं पर भी काम कर रखा है, किसी भी प्राइवेट, गवर्नमेंट या सेमी गवर्नमेंट सेक्टर में, वो यहाँ पर आपका मान्य रहेगा। सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर आपका 100 नंबर पर रहने वाला है, जिसमें लिखित परीक्षा के जो है आपके 75 नंबर रहने वाले हैं और आपके पास जो भी वर्क एक्सपीरियंस है उसके हिसाब से यहाँ पर आपके 25 नंबर रहने वाले हैं। मान लीजिए 100 नंबर का क्वेश्चन है, अगर आपके 100 में 100 नंबर आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको 75 नंबर मिलने वाले हैं। ऐसे ही पाँच मैक्सिमम जो है पाँच साल का यहाँ पर आपका एक्सपीरियंस काउंट किया गया है, एक साल का जो है एक्सपीरियंस के आपके यहाँ पर पाँच नंबर जुड़ने वाले हैं। तो इस हिसाब से यहाँ पर आपका सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है। और आगे यहाँ पर आपको बता रखा है बिहार राज्य के अंदर अवस्थित पॉलिटेक्निक संस्थान से उत्तीर्ण सिविल, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल diploma holders के लिए रिक्त पदों का 40% पद आरक्षित रहेगा, जिन्हें आरक्षण कोटिवार निर्धारित प्रक्रिया के तहत तैयार मेधा सूची के आधार पर भरा जाएगा। और इसी के साथ यहाँ पर आपको दूसरे पॉइंट में बताया गया है, एतदर्थ सर्वप्रथम 60% अनारक्षित रिक्तियों के विरुद्ध सामान्य कोटि के अभ्यर्थियों बिहार राज्य के अंदर अथवा बाहर अवस्थित संस्थानों से उत्तीर्ण का चयन किया जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर आपको बता रखा आयोग की अनुशंसा में आयोग द्वारा चयनित उम्मीदवारों की अंतिम मेधा सूची तैयार की जाएगी, उसे सरकार की नियुक्ति हेतु अनुशंसित की जाएगी। आयोग द्वारा अनुशंसित उम्मीदवारों का पैनल एक वर्ष के लिए वैध हो। नेक्स्ट यहाँ पर आपको बता रखा है कनीय अभियंता सिविल इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल के पद पर उच्चतर पदों पर प्रोन्नत बिहार अभियंत्रण सेवा नियमावली के विनिश्चित प्रावधानों के अंतर्गत होगी। वरीयता व अवधारणा, अनुशासन नियंत्रण व अपील में यहाँ पर आपको कुछ पॉइंट दिए गए हैं। तो ये बीटीएससी की तरफ से एक इम्पोर्टेंट और ऑफिशियल अपडेट जारी किया गया था। पहले यहाँ पर आपका सिलेक्शन प्रोसेस आपके जो भी डिप्लोमा में जो भी आपके मार्क आते थे उसी के हिसाब से यहाँ पर आपको जो है शॉर्टलिस्ट किया जाता था, लेकिन अब की बार यहाँ पर आपका लिखित परीक्षा का प्रोग्राम किया गया है। अभी के लिए इतना ही। I hope ये पूरी जानकारी आप लोगों को समझ में आई होगी। फिर भी अगर आपका कोई डाउट है, क्वेरी है तो आप ज़रूर कमेंट कर सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका thank you, शुक्रिया। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।